हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको अपने स्क्रीन पे एक puzzle दिख रही है, हमें इस puzzle को सॉल्व करना है। चलिए उससे पहले हम इस puzzle को देख लेते हैं। इस puzzle में हमारे पास क्या है, इलेवन मल्टीप्लाई टेन इक्वल है हमारे पास टेन के, ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी इक्वल है हमारे पास ट्वेंटी के, थर्टी थ्री मल्टीप्लाई थर्टी इक्वल है हमारे पास थर्टी के, और हमें लास्ट में बताना है कि फोर्टी फोर मल्टीप्लाई फोर्टी किस चीज़ के इक्वल होगा, ये हमें इस क्वेश्चन में फाइंड करना है। चलिए इस puzzle को सॉल्व करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूँ। अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए अब इस puzzle को सॉल्व करते हैं। इस puzzle में हमारे पास क्या है, इलेवन मल्टीप्लाई टेन इक्वल है हमारे पास टेन के, यानी कि यहाँ पे क्या हुआ है हमारे पास, अगर आप ये राइट ये वाली साइड यहाँ पे सेम लिख देंगे तो हमारे पास टेन आ जाएगा। उसी तरह ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी यानी कि हमारे पास ये वाली साइड को हम सेम लिख देंगे, यहाँ पे ट्वेंटी लिख देंगे। उसी तरह थर्टी थ्री मल्टीप्लाई थर्टी, यहाँ पे भी आप थर्टी को सेम लिख सकते हैं। फोर्टी फोर मल्टीप्लाई फोर्टी यानी कि यहाँ भी आप फोर्टी को सेम लिख सकते हैं। जहाँ पे आपको क्वेश्चन मार्क्स दिख रहा है वहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, फोर्टी आएगा। इस तरह से भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। और एक अन्य मेथड से भी हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। उसके लिए क्या कर सकते हैं आप, उसके लिए पह, इस डिजिट का पहला नंबर और इसका लास्ट नंबर लिख सकते हैं। पहला इस नंबर का क्या होगा, वन और इसका जीरो यानी कि टेन। उसी तरह हम यहाँ पे यहाँ से टू लेंगे और यहाँ से जीरो लेंगे जो कि होता है हमारे पास ट्वेंटी, और यहाँ पे थ्री और यहाँ पे जीरो जो होता है हमारे पास थर्टी, और यहाँ पे हम फोर लेंगे और यहाँ पे हम जीरो लेंगे जो कि होता है हमारे पास फोर्टी। इस तरह से भी आप इस क्वेश्चन को इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने इसे पहले ही सॉल्व कर दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं।